नमस्कार दोस्तों, भारतीय जनता पार्टी को एक और तगड़ा झटका लगा है। ये झटका कोई और नहीं बल्कि भाजपा के दिग्गज नेताओं ने दिया है। जहां कुछ महीनों बाद पांच राज्यों में विधानसभा के चुनाव होने वाले हैं। हालांकि अभी तक तारीखों का ऐलान नहीं हुआ है, लेकिन इससे पहले ही लगातार भारतीय जनता पार्टी को एक के बाद एक कई झटके लगते जा रहे हैं। हाल ही में उत्तराखंड में भारतीय जनता पार्टी के वर्तमान मंत्री यशपाल आर्य और उनके विधायक बेटे कांग्रेस में शामिल हुए थे, लेकिन उत्तराखंड सरकार में एक और मंत्री और विधायक कांग्रेस में शामिल हो सकते हैं। कौन से विधायक और मंत्री जी हैं जो कांग्रेस में शामिल हो सकते हैं, उसके बारे में आपको आगे बताएंगे। लेकिन इससे पहले आपको बता दें, महाराष्ट्र में भारतीय जनता पार्टी को तगड़ा झटका लगा है। जहां नांदेड़ से तीन बार सांसद रह चुके भारतीय जनता पार्टी के दिग्गज नेता एवं पूर्व सांसद भास्कर पाटिल खतगांवकर भारतीय जनता पार्टी छोड़कर कांग्रेस में शामिल हो गए हैं। इसके साथ ही भाजपा के पूर्व विधायक ओम प्रकाश ए पोंकड़ भी कांग्रेस में शामिल हो गए हैं। बता दें, 30 अक्टूबर को होने वाले महत्वपूर्ण देंगलुर विधानसभा उपचुनाव के मद्देनजर इस घटनाक्रम से जिले में कांग्रेस की संभावनाओं को बढ़ावा मिला है और वहीं भारतीय जनता पार्टी को इन नेताओं के इस्तीफे से बड़ा झटका माना जा रहा है। भारतीय जनता पार्टी छोड़ कांग्रेस में शामिल होते ही भास्कर ने कहा कि वह पहले महाराष्ट्र के मंत्री अशोक चौहान के विरोधी थे, लेकिन अब नहीं है। बता दें, पूर्व सांसद पाटिल ने 2014 में कांग्रेस छोड़ दी थी। इसके साथ ही पूर्व दिग्गज नेता एवं केंद्रीय मंत्री दिवंगत एस बी चौहान के दामाद और अशोक चौहान के बहनोई भी हैं। अब इनके शामिल होने के बाद कांग्रेस नेता एवं पूर्व मुख्यमंत्री अशोक चौहान ने कहा कि मैं वरिष्ठ नेता, तीन बार के सांसद और पूर्व कैबिनेट मंत्री भास्कर राव पाटिल खतगांवकर के कांग्रेस में शामिल होने का फैसले का स्वागत करता हूं और मुझे विश्वास है कि इतने बड़े जन नेता के आने से नांदेड़ के साथ साथ मराठवाड़ा में भी पार्टी को निश्चित रूप से मजबूती मिलेगी। हालांकि सिलसिला यही नहीं खत्म होता है, अब उत्तराखंड में एक बार दोबारा झटका लग सकता है। जी हां, उत्तराखंड के कैबिनेट मंत्री हरक सिंह रावत, विधायक उमेश शर्मा काऊ और नेता प्रतिपक्ष प्रीतम सिंह एक ही फ्लाइट से दिल्ली के लिए रवाना हुए हैं। तीनों नेताओं को एक साथ दिल्ली के लिए रवाना होने पर सियासी गलियारों में हलचल तेज हो गई है। साथ ही तरह तरह के कयास भी लगाए जा रहे हैं। कहा जा रहा है कि दोनों नेता कांग्रेस में शामिल हो सकते हैं। इतना ही नहीं, हरक सिंह, उमेश शर्मा और प्रीतम सिंह को एक साथ देखकर राजनीतिक गलियारों में हलचल तेज हो गई है। तरह तरह की बातें तैरने लगी है। कहा जा रहा है कि हरक सिंह भाजपा को झटका दे सकते हैं। हालांकि यशपाल आर्य और उनके विधायक बेटे संजीव आर्य जब कांग्रेस में शामिल हुए थे, तब भी उमेश काऊ के कांग्रेस में शामिल होने की चर्चा तेज थी। बता दें कि इन दिनों उत्तराखंड सहित उत्तर प्रदेश, महाराष्ट्र, पंजाब जहां भी चुनाव होने हैं, उन राज्यों में दल बदल का सिलसिला जोर शोर से चल रहा है। इस दल बदल की राजनीति में लगातार नेता एक पार्टी छोड़कर दूसरे पार्टी में शामिल हो रहे हैं।